क्या आपको ब्रेंड के सबनी अलग अलग तकलिफ है कोई भी चीज़ को आप अच्छी तरीके से याद नहीं रख पाते हो कोई भी चीज़ पर आप फोकस नहीं लगा पाते हो या फिर ब्रेंड के सेल में डी जेनरेटिव चैंजिस हुए जैसे कि पार्किंसन्स डीसिज में देखा जाता है या फिर आपको मेंटल या तो फिर साइकोलोजिकल प्रोब्लम सो हुआ है एपिलेपसी की असर हुए है और आप यह सबी तकलिफों का इलाज करना चाहते हो या फिर आपको इनमें से कोई भी तकलिफ नहीं है फिर भी आप अपने ब्रेंड को हमेशा होने वाला है हाई फ्रेंट्स मैं हूँ डॉक्टर परहत आप सभी लोग का हमार यूट्व चैनल आपका हेल गूरू में स्वागत है इस वीडियो में आपको मैं ऐसा एक्विपेसर पॉइंट सिखाने वालों के जिनके जरिये आप यह ब्रेंड के सबंदी सभी तकलिफों मे बहुती बड़ीया रिजल्ट ले सकते हो और अगर आप यह सभी पॉइंट्स को नियमी दबाते हो तो आप अपने ब्रेंड को हमेशा हेल्दी रख सकते हो तो यहाँ पर आपको मैं सूजोग ठेरापी के पॉइंट्स सिखाने वालों सूजोग ठेरापी में सू याने के हा होता है यहाँ पर हमें हाथ और पेर के द्वारा हमारे सिरी के सभी रोग का इलाज करना होता है जैसे कि हाथ में यह हमारा हेड और नेक होता है यहाँ पर हमारी चेस्ट होती है यहाँ पर हमारा एब्डोमेन याने के टमी होता है मिडल की दो फिंगर हमारे लेक्स होते है बाहर की दो finger हमारे arms को indicate करती है तो यहाँ पर हमें 3 step की procedure सही तरीके से follow करनी होती है step 1 में exit point को locate करना होता है step 2 में वहाँ पर हमें activation देना होता है step 3 में वहाँ पर magnet या तो seed apply करना होता है अगर यह 3 step को आप सही तरीके से follow करती हो तो आप अपने सरी का कोई भी रोका इलाज गर बेठे ही बहुत ही आसानी से सुजोग थरापी के द्वारा कर सकते हो इनके अलावा आपको दो रूल्स को खास याद रखना है जिस साइट का ओर्गन आपका अफेक्टेड है वो साइट के हाथ और फूट पर अगर आप ट्री सकते हो सुजोग थरापी के हिसाब से हमारा पूरा बोड़ी हमारे हाथ और पेर में होता है इनको मेन कोर्स्पोनेंस बोलाता है इनके अलावा सुजोग थरापी के हिसाब से हमारा पूरा बोड़ी हमारे फिंगर में और टोज में होती है इनको इंसेक्ट कोर्सपोनेंस ब दो जगा पर treatment करनी बहुती जरूरी होती है अगर आप सही result पाना चाहते हो तो पहले हम step 1 को जान लेते हैं हमारा जो brain है वो हमारे body के mid line पर दोनों side पर होता है यहाँ पर हमें दोनों side के brain को activate करना है उनको treatment देनी है यानि कि आप कोई भी heart और कोई भी food पर ilaj कर सकते हो right hand मे या तो left hand में treatment कर सकते हो मैं यहाँ पर आपको right hand में treatment सिखा रहा हूँ इसी तरीके से आप left hand पर treatment कर सकते हो तो यहाँ पर हमारा brain हमारे head or neck के area पर होता है तो यह हमारा head or neck का area है इनके लिए हाथ की position हमें इस तरीके से रखनी होती है हमारा जो thumb है वो उपर की direction में होना चा फेस के ऊपर यहाँ पर हमारा ब्रेन का एरिया होता है, इस जगाँ पर हमें ट्रीटमेंट देनी है, तो यह हो गया main correspondence, insect correspondence के लिए हाथ की पोजिशन हमें इस तरह के से रखनी होती है, सबी finger ऊपर की direction में होनी चाहिए, यहाँ पर पूरी बोड़ी हमारी finger में होती है, यह हमा सबी finger पर हमारा brain का area होता है, आप कोई एक finger पर treatment दे सकते हैं, या फिर सबी finger पर treatment दे सकते हो, आपको अच्छी तरीके से point को दबा के देखना है, सबसे tender point पकल लेना है, वो एक finger में मिल सकता है, या फिर आपको सबी finger में भी मिल सकता है, जितने maximum आप area पर treatment करोगे, उतना ह जल्दी आपको result मिलेगा तो यह हो गए हमारा step 1, step 2 में अब यह सभी point को हमें activate करना है तो यहाँ पर आप इस तरीके का tool का इस्तमाल करिए इनको अच्छी तरीके से दबाना है 2-3 मीट के लिए हर एक point को दबाना है वहाँ पर अच्छा दबाओ देना है ताकि आपको हलका-हलका pain feel हो तो यह हो गए हमारा step 2, step 3 में यहाँ पर हमें magnet है तो seed apply करना है magnet में आप star magnet ले सकते हो star magnet को आप बार-बार इस्तमाल कर सकते हो इसलिए हमारी treatment OT cost effective हो जाती है और अगर आप seed ले रहो ज़री होता है तो यह बात आपको खास जैन में रखनी है magnet या तो seed को दिन में आप कभी भी लगा सकते हो या फिर रात को लगा दिये सुबह इनको निकाल दीजिए दिन में लगा रहा हो आपके पास time है तो हरे गंटे 1 या तो 2 मीट के लिए आप इस तरीके से seed को दबा भी सकते हो तो बहुती जल्दी से आपको result मिलेगा तो इस तरीके से आप यह simple सी सुजोग therapy treatment करके आप brain के सबनी जो यह तकलिफ है आपको हो रही है इसमें बहुती बढ़िया result ले सकते हो और इनके द्वारा ही आप अपने brain को हमेशा healthy रख सकते हो इसी तरीके से अगर आप अपने सरीके सभी रोग का इलाज सुजोग therapy के द्वारा शीखना चाहते हो तो आप हमारा online course भी join कर सकते हो वहाँ पर हमने 1500 से ज़्यादा रोगों का इलाज बताया वहाँ पर हमने 100 से ज़्यदा वीडियो से रखे हो है कि जिनके द्वारा आप घर बेटे बहुती आशान इसे सुजोग therapy को सीख के खुद का परिवार के लोगों का आउस पास के लोगों का इलाज कर सकते हो आप अपने खुद का एक center भी open कर सकते हो तो आशा रखता हो कि आपको हमारी information अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी तो यो वीडियो को like जरू करें ज्यादा से लोगों तो share करें दाकि सभी को help मिल पाए और ऐसे अच्छी information के लिए आप हमारे channel को subscribe भी कर सकते हो Thank you for watching